हाय एवरीवन, सो मैं हूं bhawna bathla from the Wheel Of Fortune 369 से, आप सभी की Tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पर्सन की EVENING THOUGHTS, यानी आज शाम आपके पर्सन आपको लेकर किस एनर्जी में है, क्या कुछ सोच रहे हैं आपके बारे में, क्या उनके थॉट्स हैं, क्या रीज़न है इस नो कॉन्टैक्ट का, क्योंकि ये जो मेन रीडिंग है ना, ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए, राइट, जो आपके पर्सन ने आपको दिया है। तो आज वो रीज़न भी फाइंड आउट करेंगे कि आखिर क्यों दिया है उन्होंने ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, इस रिलेशनशिप का रिजल्ट, आउटकम क्या, आगे क्या होने वाला है, वो भी देखेंगे हम, ठीक है। तो चलिए फिर चेकआउट करते हैं आपके पर्सन की फीलिंग्स। अ, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊंगी, तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करो। अगर आप मेरे फेसबुक पर हैं तो फॉलो भी कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। मेरा WhatsApp GROUP आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हमारे कोर्सेज में एनरोल करने के लिए या फिर हमारे प्रोडक्ट्स लेने के लिए मेरी टीम का नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। स्पेसिफिकली अगर आप एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, सेपरेशन में हो, तो ये रीडिंग आपके लिए है, ठीक है। और आज ऑफकोर्स चेकआउट करेंगे क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन आज शाम को। ये एक जनरल timeless collective reading है, जितना पर्सन भी रेजोनेट करे रखो, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर सकते हैं। जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ ना तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए, you know, uh, ये बहुत हेल्प आउट करेगा आपको कि आपके अपने पर्सन की फीलिंग से रेजोनेट कर पाओगे। तो चेकआउट करें, चलिए। तो please divine universe, angel, spirit guides, मेरे व्यूअर्स जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं, जिस पर्सन ने उनको नो कॉन्टैक्ट सेपरेशन एनर्जी दी है, वो आज शाम को क्या कुछ सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के बारे में, मेरे व्यूअर्स के पर्सन क्या कुछ सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के बारे में। सो एस ऑफ स्वॉर्ड, मेरे व्यूअर्स के पर्सन क्या सोच रहे हैं, eight of swords, eight of wands, five of cups, knight of cups, चलिए, king of pentacle and six of swords, judgment, three of wands, okay, ten of swords. Bottom में यहाँ पर है हायरोफेंट, oh my god, okay. तो ये जो हायरोफेंट का कार्ड होता है, मैंने हमेशा कहा है कि बॉटम कार्ड आप दोनों की एनर्जी बताता है। सबसे पहले तो अगर ज़ोडिएक्स की बात करूँ तो यहाँ जो ज़ोडिएक साइंस हैं वो सारे ही अवेलेबल हैं, नहीं ये ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है। Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpion, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo, Sagittarius, सारे ही ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर अवेलेबल हैं गाइज। एंड, uh, ओके, अगर आपके पर्सन की फीलिंग्स की बात करें ना तो सबसे पहले लाइक बॉटम कार्ड जो हायरोफेंट का आया ना, ये मुझे कुछ मतलब अलग ही सिनेरियो दिखा रहा है आप लोगों की लाइफ में। इट वाज लाइक कुछ ऐसा तो नहीं हुआ कि मतलब आप लोगों ने छुप छुपा कर कहीं जाकर शादी कर ली और आज दुनिया के सामने मुकर गया जैसे आपका पर्सन, ऐसा कुछ, या फिर आपका पर्सन मैरिड है, ऐसा कुछ हुआ है। तो ये एनर्जी तो मुझे हायरोफेंट की दिखा रहा है, जैसे छुप छुपा कर शादी कर लेना, बहुत ज़्यादा ट्रेडिशंस वैल्यूज को बिलीफ रखना। आप लोगों के बीच में हो सकता है कई कास्ट का डिफरेंस हो सकता है, ये एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखा रही है। जो स्पेसिफिक रीजन है कि आप दोनों की फैमिली नहीं मानेगी और आपका पर्सन फ्यूचर के बारे में सोचते हुए वो आपसे अलग हो गया। उस पर्सन की कहीं ना कहीं मुझे ऐसे लग रहा है हायरोफेंट की एनर्जी दिखा रही है, जैसे कहीं ना कहीं ये थिंकिंग थी यार कि आ, मतलब जैसे वो एफर्ट नहीं डालना चाह रहे थे इस रिलेशनशिप में, उनको कुछ फ्यूचर नहीं दिख रहा था इस रिलेशनशिप में, या फिर वो आपको कमिटमेंट नहीं देना चाह रहे थे प्रॉपरली। बहुत स्ट्रांग अट्रैक्शन, फिजिकल बॉन्ड बहुत स्ट्रांग नजर आ रहा है हायरोफेंट की एनर्जीज में। खैर आगे चलते हैं, यहाँ पर मुझे और भी एनर्जीज दिख रही हैं। इट वाज लाइक अब्रॉड का कार्ड उठकर आया, क्या आपके पर्सन मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपसे ब्रेकअप कर कर, कई लोगों के साथ शायद ये चीज़ रेजोनेट हो, जैसे वो आपके साथ ब्रेकअप कर कर आपको छोड़कर अब्रॉड चले गए, या अपने करियर को उन्होंने ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी। यहाँ पर बेसिकली अगर आपके पर्सन के बारे में बात करी जाए ना तो वो बहुत ड्यूअल सिचुएशन में फंसे हुए हैं, यानी दो सिचुएशंस में फंसे हुए हैं, उनके सामने दो ऑप्शंस है। देखो अब ये दो ऑप्शंस हो सकते हैं कि आप और थर्ड पार्टी, ठीक है, जहां पर उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि स्टेबल रिलेशनशिप उनका किसके साथ है, या फिर सेकेंडली उनके पास ये जो डुअल चीजें हैं वो है आप या फिर उनका करियर, और उन्होंने कहीं ना कहीं ये सोचा है कि उनके करियर ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उनको ऐसा महसूस हुआ है कि यार करियर में अगर वो आज मतलब आपके साथ रहकर वो अपने करियर को इतना डेवलप नहीं कर पाएंगे या स्टेबिलिटी नहीं लेकर आ पाएंगे, क्योंकि आप नहीं जानते हो कि आपसे बात करने के बाद भी वो आपके बारे में सोचते रहते हैं, आप उनके दिलो दिमाग में कहीं ना कहीं घूमते रहते हो। Because this is the card specifically जो करियर को शो करता है, जो अब्रॉड जाने को शो करता है, ठीक है, या कुछ उनके बहुत बड़े बड़े प्लान्स हैं, गोल्स हैं, और उनको ऐसा लग रहा है जैसे अभी ये सही वक्त नहीं है इस रिलेशनशिप का। कहीं ना कहीं आपके पर्सन की थिंकिंग अगर बताऊं ना तो वो ये सोचते हैं कि आप उनका इंतजार जरूर करोगे। You know, वो कहीं ना कहीं ऐसी फीलिंग में है कि यार अगर आप उनके लिए हो ना, उनके सोलमेट हो, अगर आप उनके ट्विन फ्लेम हो, तो चाहे कितना ही वक्त क्यों ना हो जाए, साल, दो साल, तीन साल, पर आप कहीं ना कहीं उनका इंतजार जरूर करोगे। ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही हैं। उन्हें ऐसे लग रहा है फिलहाल मेरा वक्त है इस करियर को डेवलप करने का, स्टेबिलिटी अपनी लाइफ में लेकर आने का, ताकि वो आपसे, आपकी फैमिली से आपका हाथ मांग सकें, दुनिया के सामने आपको एक्सेप्ट कर सकें, क्योंकि उनके माइंड में ना बहुत चीज़ें हैं जैसे वो दुनिया के सामने आपको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं।
देखिए इमोशनल बॉन्ड तो डेफिनेटली है आपके पर्सन में, ठीक है, यानी इमोशनल बॉन्ड तो वो डेवलप करते हैं। आपके बिना खुश अगर आप भी नहीं हो ना तो खुश तो देखो वो भी नहीं है, अपसेट वो भी नजर आ रहे हैं। आप भी अगर स्ट्रेस्ड हो, आप भी अगर एंग्जाइटी में हो, परेशान हो, तो वो एनर्जीज उनकी भी हैं, राइट। यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर आप देख लो, स्वॉर्ड्स के कार्ड आप देख लो, ये कार्ड आप देख लो, देखो परेशान वो भी हैं, अपसेट वो भी हैं, दुखी वो भी हैं, ठीक है, और उनकी एनर्जी, उनकी वाइब्रेशन भी काफी लो है, राइट। तो परेशानियां तो उनके जीवन में भी चल रही हैं, चैलेंजेस उनकी जिंदगी में भी हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मैं आपको हमेशा यही आ, मतलब जैसे कहती हूँ कि देखो परेशान होने से तो देखो किसी भी चीज़ का हल नहीं निकलता है, किसी भी चीज़ का हल नहीं निकलता है। और आप जितना परेशान होंगे आप खुद को ही परेशान कर रहे हो उतना, ठीक है। जहां तक कि आपके पर्सन की बात करूं तो वो काफी हद तक इस बारे में सोचते हैं कि आए, आपको क्लैरिटी दें, आपको बताएं। आपने मतलब मुझे यहाँ पर ये एनर्जीज दिख रही है जैसे आपने काफी उनसे ना क्लैरिटी मांगने की कोशिश करी, उनसे बात करने की कोशिश करी कि आखिर रीजन क्या है इस नो कॉन्टैक्ट का, क्यों भैया तुम मुझे मेरा साथ नहीं दे रहे हो, क्या दिक्कत क्या हो गई। लेकिन उन्होंने उन चीज़ों को इंपॉर्टेंस ही नहीं दी, क्योंकि अगर सच बताऊं ना तो वो रियलिटी को फेस ही नहीं करना चाहते। सच्चाई का सामना करने की हिम्मत देखो हर इंसान में नहीं होती, और वो रियलिटी को फेस नहीं करना चाहते हैं, वो इस चीज़ को फेस नहीं करना चाहते हैं कि आपको ये कह पाएं कि नहीं भैया मुझे तुम अपनी ज़िंदगी में नहीं चाहिए। वो ना वो पीछे पीछे वाले दरवाजे से भाग जाना चाहते हैं, वो वाली एनर्जी उनकी है, सामना नहीं कर रहे हैं चीज़ों का। इमेच्योर बिहेवियर है आपके पर्सन का। आपने ये चीज़ देखी भी होगी, डिसीजन मेकिंग टाइम भी जब आता है ना बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं आपके पर्सन, मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा होते हैं, पल में खुश पल में दुखी। ये एनर्जीज आपने अपने पर्सन के साथ नोट भी करी होगी। यहाँ पर भी अगर मैं देखूँ ना तो यहाँ पे टेन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जीज दिख रही हैं, यानी उनको पूरे तरीके से रियलाइज है कि उन्होंने आपको धोखा दिया है, आपको दुख दिया है, आपको जो पेन उन्होंने दिया है ना, तो कहीं ना कहीं वो भी उस चीज़ को झेल रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर और भी एनर्जीज हैं। इट वॉज लाइक कि जैसे आप भी ना कहीं ना कहीं एक ये थॉट आपके दिमाग में भी आता है, यार जो मेरे साथ हुआ है ना, जो दर्द तकलीफ मैंने झेली है ना, वो इस इंसान को भी झेलनी चाहिए। ये थॉट आपके माइंड में भी आता। आपको ऐसा लगता है यार मैंने इतना वक्त इसका इंतजार करा, इतना वक्त इस रिलेशनशिप को दिया, ठीक है, इतना अपना समय दिया, इतना अपना प्यार, इतनी अपनी केयर दी, और आज इस इंसान ने मुझसे माफी तक नहीं मांगी। तो जो दर्द मैंने झेला है ना वो इस इंसान तक भी पहुंचना चाहिए।
और कहीं ना कहीं आपकी मैनिफेस्टेशन ऐसा लग रहा है जैसे सही हो गई है और वो दर्द, वो तकलीफ इस इंसान तक भी पहुंच रही है। वो गिल्ट की एनर्जी में परेशान है वो भी, वो भी उस दुख और दर्द का। स्पेसिफिकली अगर वो किसी थर्ड पार्टी में है ना, तो थर्ड पार्टी के साथ भी कहीं ना कहीं कलेश मचा हुआ है उनका, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, थर्ड पार्टी के साथ भी सेपरेशन का टाइम चल रहा है, थर्ड पार्टी भी उनको छोड़ना चाह रही है और वो खुद जो कुछ भी आसपास उनकी सिचुएशन बन रही है ना, उन सिचुएशन से बहुत परेशान है। उनको ऐसा लग रहा है जिस जिस इंसान पर इस समय वो भरोसा कर रहे हैं वो सारे इंसान उन्हें धोखा देकर जा रहे हैं। और इन सारी नेगेटिविटी का रीजन कहीं ना कहीं वो आपको भी मान रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि ये सब कुछ इसलिए हुआ है क्योंकि आप कहीं ना कहीं उन्होंने आपको धोखा दिया है। उनको ऐसा महसूस हो रहा है, बार बार ऐसा महसूस हो रहा है। जो इंसान, मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे आपके इंसान बिल्कुल भी स्पिरिचुअल नहीं थे, बिल्कुल भी शुरुआत में बिल्कुल भी स्पिरिचुअल नहीं थे, और अब स्पिरिचुअलिटी की तरफ मूव कर रहे हैं, भगवान की तरफ मूव कर रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है सिर्फ अब भगवान ही एक सहारा है। और आपकी बात देखूं तो आपको ऐसा लगता है यार मैं ठीक है, मैं अब सब कुछ छोड़ छाड़ के जाऊंगी ना या जाऊंगा ना तो ही इसे सबक आएगा। तो आपने भी उन्हें स्पेस दे रखी है, वो आपकी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कि आखिर ये नो कांटेक्ट हुआ क्यों, इसका स्पेसिफिक इस नो कांटेक्ट का रीजन क्या है। ठीक है, तो please divine universe, angel, spirit guides help करें, बताएं मेरे व्यूअर्स को कि ये जो नो कांटेक्ट मेरे व्यूअर्स को मिला है, इस नो कांटेक्ट का रीजन क्या है। देखो सबसे पहले इंटीग्रेशन का कार्ड यहाँ उठकर आ गया, सप्रेशन उठकर आ गया है और बॉटम में यहाँ पर कंसाइनेस उठकर आ गया है। फाइन, देखिए इस नो कांटेक्ट का रीजन दिख रहा है उनका डर, और उनका डर किस चीज का है? रिजेक्शन का। ठीक है, उनको जो डर लग रहा है ना, डर जो उन्हें सता रहा है, वो डर उस चीज का सता रहा है कि उनको कोई रिजेक्ट ना कर दें आप। वो अगर आपके पास आ नहीं रहे ना बात करने के लिए, क्योंकि उनको डर लग रहा है कि अगर वो आखिर कहीं आपसे बात करें और आप कॉल ना पिक करो या उनसे बात ना करो, रिजेक्ट कर दो उनको, तो वो अभी जितने डिप्रेशन में है ना उससे कई गुना और डिप्रेशन उनका बढ़ जाएगा। वो वाली एनर्जी आपके पर्सन की दिख रही है, सप्रेशन, ये डर है उनका जो उनके दिमाग में समाया हुआ है, वो बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं खुद को। यहाँ पे देखिए ना इंटीग्रेशन की एनर्जी, वो खुद ही को बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है मुझे नेक्स्ट एक्शन लेना चाहिए तो क्या लेना चाहिए। चलिए देखते हैं अगर नेक्स्ट एक्शन भी आपके पर्सन लेंगे तो वो क्या होगा। हायरोफेंट हम यहाँ रख देते हैं। प्लीज डिवाइन हमें बताएं कि मेरे व्यूअर्स के पर्सन नेक्स्ट एक्शन लेंगे तो क्या नेक्स्ट एक्शन लेंगे। ओके, नाइट ऑफ वैंड, देखो एक्शन का ही कार्ड उठकर आया है। क्या है नेक्स्ट एक्शन उनका? एम्प्रेस। क्या है next action? Ace of wand. ठीक है, कुछ प्लानिंग बना रहे हैं आपके पर्सन। बॉटम में आया डेथ, देखो चेंजेस। ठीक है, देखो, मैं तो ये कहूँगी कि कुछ प्लानिंग बना रहे हैं वो। जैसे कल रात भी उनके दिमाग में चीजें चल रही थी कि आ, मतलब शायद उन्हें उनको मतलब दिमाग में चीज सोचते हैं कि यार अब उन्हें आकर ना आपसे सॉरी बोलना चाहिए, उन्होंने बहुत दुख दिया है आपको, दर्द दिया है, पेन दिया है, इसी वजह से तो उनके साथ ये चीजें हो रही हैं। और उनको ऐसा महसूस हो रहा है कि वो ना कुछ प्लानिंग से बनाते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर आप देखो ना, एक्शन के लिए प्लानिंग बना रहे हैं, केयरिंग महसूस कर रहे हैं आपके लिए, पॉजेसिव महसूस कर रहे हैं, चाह रहे हैं अपनी अकड़ को झुकाना। एस ऑफ वैंड का कार्ड उठकर आया है ना, अपनी अकड़ ईगो झुकाकर कहीं ना कहीं वो सोच रहे हैं जैसे आकर आपको सॉरी बोले। ये उनके दिलो दिमाग में चीजें चल रही हैं। अच्छा, ये तो चल रहा है उनके दिलो दिमाग में कि आकर आपसे सॉरी बोलना है उन्होंने, है ना। बट मेन थिंग यहाँ पर ये चीज है कि आ, कि बोलेंगे कब, है नहीं। चलो देखते हैं, प्लीज डिवाइन बताएँ ये बोलेंगे कब। सोच तो रहे हैं इनके व्यूअर्स, पर बोलेंगे लो फिर स्लोइंग डाउन। कई बार तो मन करता है यार क्या कार्ड उठकर आ रहे हैं ये, क्यों ऐसा होता है बार बार। स्लोइंग डाउन, जल्दी से तो एक्शन नहीं देखने वाले आप। सोर्स और डीप थिंकिंग जा रही है उनकी। अवेयरनेस, देखो ऐसे टाइम पर आकर वो आपसे सॉरी बोलेंगे जब आप ना मूव ऑन कर चुके होगे अपनी जिंदगी में, ठीक है, आप आगे बढ़ चुके होगे, और तब आपको एकदम से उनका कॉल, उनका मैसेज आएगा, और उस समय आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होगे उनका कॉल। वो वो समय होगा जब आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होगे। उस समय बिल्कुल डीप, एकदम दिल में डीप, आप देख रहे हो ना, बिल्कुल पूरे अंदर घुसे हुए इंसान, तो पूरे अच्छे तरीके से अवेयर हो चुके होंगे वो अपनी फीलिंग से कि हाँ भैया मुझे इससे प्यार है, इसी के साथ मेरा स्टेबल रिलेशनशिप है और मुझे आना इसी के पास है वापस। उस समय वो कॉल करेंगे, चाहे अब्रॉड गए हैं चाहे कहीं गए हैं, कॉल आएगा उस समय, ठीक है। और ये समय ऑलमोस्ट सेवन नंबर का कार्ड उठकर आया है, तो it can be seven weeks, seven days या फिर सेवन मंथ्स भी हो सकते हैं। गॉट इट? तो ये कहीं ना कहीं आज EVENING THOUGHTS थे। अगर डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट करे तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर जरूर करें। This is all for today. Thank you and bye bye.